जय हिंद, जय Bharat and welcome to Def Talks. This is Aadi Achint. कल एमईए एमईए की ब्रीफिंग हुई। एमईए की ब्रीफिंग के अंदर काफ़ी सारे स्टेटमेंट्स दिए जाते हैं और मैंने सोचा कि आपके साथ जैसे मैं हर हफ्ते करता हूं कि साहब उसकी एनालिसिस करके देखा जाए कि भाई किस जगह पे चीज़ें बैठी है और भारत का क्या स्टैंड है on various issues that are around the world. काफ़ी कुछ जियोपॉलिटिकली बदल रहा है और आपको दिखेगा कि किस तरह से दुनिया के अंदर काफ़ी चेंजेस आ रहे हैं। तो सबसे पहले एमईए ने बात करी कि भाई एक जो उनके देखिए सवाल जवाब होते हैं उसके अंदर जो सबसे पहले बात हुई कि एमईए के जो एक सीनियर ऑफिशियल हैं जेपी सिंह साहब, वो मिले किसी तालिबान के ऑफिशियल्स के साथ। ना तालिबान के किस ऑफिशियल के साथ मिले, वो मिले उनके डिफेंस मिनिस्टर के साथ। तो इसके ऊपर खैर काफ़ी सारा ऑनलाइन एक नैरेटिव चलाया गया, पाकिस्तान की तरफ से काफ़ी कुछ बोला गया कि ये देखो रॉ की साजिश फिर से शुरू हो रही है, ये है वो है। उसका ऑफिशियल स्टैंड जो है कि साहब भारत ने उनके साथ ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के बारे में बात करी है, चाबहार पोर्ट प्रोजेक्ट्स के बारे में बात करी है और कुछ कॉमन इंटरेस्ट की चीज़ों के बारे में बात करी है। ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के हिसाब से आपको पता ही होगा कि भारत का, काफ़ी टाइम से जब से अमेरिकन हटे हैं अफगानिस्तान में से, तब से Bharat has been sending humanitarian assistance, यहाँ तक कि वैक्सीन्स और ये वो काफ़ी कुछ भेजा है आपने। And as a matter fact वहाँ से जो भी मेडिकल के लिए भी जो चीज़ें होती हैं, उनके स्टूडेंट्स होते हैं जो पढ़ाई वढ़ाई करने के लिए, all that stuff is still continuing. So humanitarian assistance के हिसाब से Bharat has been in the forefront with regards to Afghanistan and वो चीज़ तो तालिबान की तरफ से भी रिकग्नाइज की जाती है कि भाई भारत की तरफ से बहुत काम किया जा रहा है। There are some projects which Bharat is also working within within Afghanistan, ये चीज़ हमको पता होनी चाहिए। काबुल रिवर पे एक डैम बन रहा है और भी कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जहां पर अफगानिस्तान को बेसिकली पाकिस्तान के ऊपर से जो एक उसका डिपेंडेंसी थी कराची पोर्ट और इनके जो पोर्ट्स की तरफ जो डिपेंडेंसी थी उसको हटाने के लिए काफ़ी काम किया गया है। यहाँ पर ही बात आती है जिस तरह से चाबहार पोर्ट का एक रेफरेंस आया कि साहब चाबहार पोर्ट के बारे में भी उनसे बात की गई। नाउ ईरान के थ्रू जो चाबहार पोर्ट का एक्सेस अफगानिस्तान को मिला है, वहां पर जरांज देलाराम जो हाईवे है, जो चाबहार से जरांज जाता है, जरांज से देलाराम जाता है और वहां से अफगानिस्तान के अंदर अंदर जाता है, तो उस हाईवे पे और उसके अंदर वहां पर रेल की कनेक्टिविटी की भी कुछ बातें चल रही हैं ताकि अफगानिस्तान अपने आप पोर्ट की तरफ, और जो Chabahar port basically Bharat Bharat manage करता है ईरान के अंदर, वहां पर अपने आप अपना काम कर सके, अपने एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट जो भी उसको करने हैं वो अपने आप इंडिपेंडेंटली कर सके एंड उसको पाकिस्तान पे डिपेंडेंसी अपनी कम करनी कर, करने आ, कम करने के लिए अपॉर्चुनिटी मिले। ये चीज एक भारत का बहुत गहरा नजरिया रहा है कि साहब आपको you know we we have to kind of make sure that ये पाकिस्तान की डिपेंडेंसी जो है अफगानिस्तान पे वो हटे, because at the end of it then ये जो स्ट्रेटेजिक डेप्थ की ख्वाब रखते हैं पाकिस्तानी, वो वैसे भी मिट्टी में मिले हैं तो वो अभी छह फुट और नीचे गड़ जाते हैं।
ये पहली ऑफिशियल ओवर्ट मीटिंग है जहाँ पर इंडियन साइड और इंटरिम अफगानिस्तान डिफेंस मिनिस्टर की, जैसे मैंने आपको बताया, हुई है। पहले भी मीटिंग्स होती थी लेकिन काफी क्वाइट हुई हैं। This is the first time that Bharat has actually put out photographs कि साहब हम जाके इनसे मिले हैं और ये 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 बातें हुई हैं। ऑफ कोर्स काफी सारी टेररिज्म और इन चीजों के बारे में बातें हुई होंगी क्योंकि वो बॉर्डर रीजन्स के अंदर हमको पता ही है आईसिस का भी वहां पर थोड़ा सा एस्टेब्लिशमेंट बन रहा है और वहां पर ये जो लश्कर तैयबा और ये लोग जितने भी लोग हैं, आपको ये पता होना चाहिए लश्कर तैयबा वाले इस टाइम पे आईसिस के अंदर भर्ती करा रहे हैं अपने लोग, क्योंकि इनके पास थोड़ा सा जो अपना एक सेटअप था वो थोड़ा ढीला हो रहा है। एंड ये जो टीआरएफ अभी जो कन्वर्ट हुई है, जो इस तरफ थोड़े बहुत ऑपरेशन चल रहे हैं, इतनी सस्टेनेबिलिटी इनके पास नहीं है कि वो भारत की तरफ जिस तरह पहले करते थे वो कर सके। So they have been actually recruiting their ranks into ISIS, क्योंकि आईसिस के अंदर आपको पता ही है कि भाई एक रीजनल उनका रोल बनने वाला है और बन बन चुका है एज मैटर फैक्ट, और अमेरिकन प्रेजेंस भी है वहां पर, सीआईए की तरफ से काफी एक प्रेजेंस रहती है, जिस तरह से वो वहां पर आईएसआई को यूज करके आईसिस के साथ काफी कुछ अटैक्स और ये सब चीजें कराते हैं। आपको याद होगा मॉस्को के अंदर अटैक्स हुए थे, उसके बाद ईरान के अंदर अटैक्स हुए थे, तो India is obviously concerned about this particular thing. And जो भारत के अंदर अंदर भी रेडिकल टेररिज्म के इंसिडेंट्स एक दो चार होते हैं, उनको भी थोड़ा सा कंट्रोल करने के लिए Afghanistan will be a key player. दूसरी चीज बात करी गई Bangladesh के बारे में। Bangladesh के बारे में काफी लोगों ने सवाल पूछा कि यार ये तो Sheikh Hasina का एक स्टेटमेंट आया, Donald Trump, ये क्या है, क्या स्टेटस है बांग्लादेशी प्राइम प्राइम मिनिस्टर Sheikh Hasina का भारत के अंदर, क्या है क्या नहीं है। तो काफी सारे सवाल ये बार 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 लोग पूछते रहते हैं, स्पेशली इस टाइम पे क्योंकि Donald Trump साहब वापस आ चुके हैं। Sheikh Hasina ने अपना हाथ सामने रखा है Donald Trump के कि साहब चलिए दोस्ती करते हैं and let's work together for the future, क्योंकि आप सबको पता ही है डेमोक्रेटिक एस्टैब्लिशमेंट और Sheikh Hasina की बनती नहीं है। डेमोक्रेटिक एस्टैब्लिशमेंट के जो इनके assistant secretary of state Donald Lu की तरफ से ही रिजीम चेंज किया गया था वहां पर, और किस तरह से उनको हटाया गया था वहां से, ये चीज हमको पता ही है, और किस तरह से Clinton and Obama back Yunus को वहां पर अभी बिठाया हुआ है। यूनुस का हमको पता ही है कि भाई हालत थोड़ी खराब ही है एंड we know that उसने अभी तक कंग्रेचुलेटरी एक लेटर भी नहीं भेजा है। एक लेटर जो ऑनलाइन घूम रहा था, अब वो पता चल रहा है कई लोगों के सोर्सेज की तरफ से ये पता चल रहा है कि भैया वो तो फेक है। ये भी पता चल रहा है कि ये कंफर्म नहीं है, बट यूनुस भागा हुआ है और यूनुस इस टाइम पे फ्रांस में बैठा हुआ है। And we will actually see that ये गेम कैसे आगे जाएगी, क्योंकि एक चीज आपको दिखती है कि भाई Bangladesh के अंदर थोड़ी सी अभी टेंशन है कि यार ये तो डेमोक्रेटिक एस्टैब्लिशमेंट ही हट गई है, जितना गहरे राज्य का हमारे को सपोर्ट मिलता था वही हट गया है, अब कैसे आगे चलेगी गेम, इसके ऊपर काफी सारे डिस्कशंस आपको दिखना शुरू हो चुका है already. Now one thing that you know.
<clears throat> that we must realize is that Bharat ने बोला है बड़ा क्लियरली कि साहब she is the former prime minister of Pakistan of Bangladesh. तो कई लोग ये चीज लेके काफी you know उत्सुक हैं क्योंकि Bangladesh के अंदर से अगर आप आप फीडबैक देखेंगे कि साहब नहीं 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 ये तो you know she is not the prime minister, इसने तो इलेक्शन चुराया था, ये करा था, वो करा था, काफी कुछ एक नैरेटिव चलाने की कोशिश की जाती है। लेकिन भारत ने अपना स्टैंड बड़ी क्लियरली रखा है कि she is the former prime minister, she is here and she will continue to stay here as long as she wants to stay here. क्योंकि काफी हद तक ये इनके जो इंटरनेशनल वॉर क्राइम्स ट्रिब्यूनल है Bangladesh में, उन्होंने करीब दो ढाई सौ केस लगा रखे हैं इनके ऊपर, out of which 194 cases are for murder against Sheikh Hasina. ये जितने बंदे वो जो प्रोटेस्ट के टाइम पे मरे थे आ, उनके ऊपर ये केस ऑब्वियसली लगाया हुआ है। एंड किस तरह से वहां पर हिंदुओं पे अटैक चल रहा है, तो ऑब्वियसली भारत का एक इंटरेस्ट वहां पर बनता ही है। यहाँ पर मैं आपको कुछ मतलब एक हिंट देना चाहता हूं कि भैया कुछ ना कुछ चल रहा है and something you will see happening in the next some time, जहां पर भारत एक कुछ स्टेप लेगा जहां से अपने इंटरेस्ट को सिक्योर करने की कोशिश की जाएगी। I don't want to say anything more, मैं प्रिडिक्शन या कुछ ऐसा देना नहीं चाह रहा, but I can see some movement happening and कुछ ऐसा दिखता है कि there will be some stands that have been taken by Bharat आगे जाके, जिस तरह पे Bangladesh की जो अंदर अंदरूनी एक सिचुएशन है specially with regards to Hindus, उसके बारे में कुछ करने की अभी भारत कुछ कोशिश करेगा and something will happen in the next twenty five to thirty days. So we need to keep a track of what is gonna happen. Hindus की अटैक्स आपको पता ही है चल रहे हैं। अभी एक दो दिन पहले एक इंसिडेंट हुआ जहां पर एक चिटागोंग में, चाटोग्राम जो चिटागोंग में एक जगह है, वहां पर एक एक मुस्लिम शॉप ओनर ने कुछ ऐसे कुछ स्टेटमेंट्स लिखे स्पेशली ऑन इस्कॉन। एंड आपको पता ही है जब से ये जो पिछली बारी हिंदू के प्रोटेस्ट हुए थे वहां पर इस्कॉन को एक मतलब एक सेपरेटिस्ट टाइप ऑर्गेनाइजेशन करार देने की कोशिश की जा रही है by the interim government and by the security forces in Bangladesh. आपको ये भी दिखेगा कि साहब ये जो एक एक कमेंट आया FACEBOOK पे, इस, इस दुकान वाले ने लिखा कि साहब ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है ये वो, तो उसको प्रोटेस्ट करने के लिए कुछ हिंदू उसके दुकान पे पहुंचे, वहां पर थोड़ा सा झड़प वड़प हुआ और थोड़ी सी टेंशन इंक्रीज हुई। कम्युनल टेंशन जैसी इंक्रीज हुई, हमने देखा कि जैसी उस दिन की रात हुई, इनके जो सिक्योरिटी फोर्सेस अलॉन्ग विद जो जमात इस्लामी के कुछ कार्डर्स हैं, उन्होंने जाके उस रीजन पे अटैक करा, हिंदुओं पे अटैक करा और ये पता चल रहा है कि करीब 50 से 55 लोगों की डेथ हुई है, प्लस काफी लोग इंजर्ड हैं, hundreds of people are injured and करीब करीब 6 हिंदू वुमेन आर मिसिंग. अब उनके साथ बेचारियों के साथ क्या-क्या हो रहा होगा ये तो भगवान उनको थोड़ी शक्ति दे, बचाए उनको, नहीं तो हमको पता ही है कि इस्लामिस्ट, ये जो रेडिकल इस्लामिस्ट है और एक्सट्रीमिस्ट हैं, ये किस तरह से व्यवहार करते हैं स्पेशली हिंदू वुमेन के ऊपर। तो यहाँ पर MEA का स्टेटमेंट बड़ा स्ट्रॉन्ग सा रहा कि साहब देखिए ये सब चीजें हम बहुत टाइम से देख रहे हैं, we been warning against it कि ये सब चीजें मत करिए, otherwise there will be consequences. And उनको एक बार ही बोला कि we will finally hope that the Bangladeshi government जो भी बैठे हैं वहां पर, they will take action and security will be provided by the Bangladeshi government to these people who are going through this, this kind of clashes and these kind of attacks by the extremist elements.
नाउ देखिए एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स तो इनके सिक्योरिटी फोर्सेस के अंदर ही हैं, आपको जैसे जिस तरह से चीजें होती हुई दिखती हैं, it is not that the army and the security and the police is very very this thing. Police तो खैर वहाँ पर लिटरली नॉन एग्जिस्टेंट है, क्योंकि कई कभी काम पे जाते हैं कभी नहीं जाते। There is a lot of issues which are happening there. And Bharat की तरफ से स्क्रू टाइट भी किया जा रहा है कि भैया अडानी की तरफ से बिजली बंद हो गई है, उन्होंने बोला भैया पैसे दो फिर आपको देंगे, अदरवाइज नहीं देंगे। तो वो भी थोड़ा सा they are trying to scrape up some money to give it across. Bangladeshi अगर आप देखेंगे मीडिया को भी देखेंगे तो वहां पर थोड़ा सा जो पहले एक बड़ा हार्ड सा रेटोरिक आता था, एंटी भारत आता था, वो अभी कहीं ना कहीं टोन डाउन हो रहा है, because obviously they can not afford to hold the the kind of stand that they were holding before. तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा गेम है और धीरे-धीरे करके ये खुलेगा, इसके ऊपर नजर हम ऑब्वियसली बना के रखेंगे। अगली बात हुई Canada के बारे में। Canada को तो काफी जोर से झटका मारा गया कि साहब देखो ऐसा है, we know that Jaishankar ji और ऑस्ट्रेलियन फॉरेन मिनिस्टर पेनी वोंग का जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था, जहां पर बेसिकली ये खालिस्तान के ऊपर एक खालिस्तानी सेपरेटिस्ट के ऊपर एक सवाल पूछा गया था, एंग्लो सैक्सन खालिस्तानी टेररिस्ट के ऊपर एक सवाल पूछा गया था। जयशंकर जी ने बड़ा क्लियरली बोला कि देखिए यार, this is not acceptable, जिस तरह की चीजें स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर हो रही हैं, these are not acceptable, और स्पेशली हम लोग जो चीजें Canada में देख रहे हैं, these are absolutely not acceptable जो चीजें चलती हैं। इसके ऊपर फॉरेन मिनिस्टर पेनी वोंग का भी स्टेटमेंट आया कि भैया we respect the right of free speech, हम लोग you know एक हमारा हम मल्टीकल्चरल सोसाइटी है, हम फ्री स्पीच में विश्वास करते हैं। वही सेम uh, एक जो वेस्टर्न नैरेटिव है उसको बोलने की कोशिश करी। यहाँ पर जयशंकर जी ने उनको बोला जी ठीक है, जो भी है फ्री स्पीच फ्री स्पीच ठीक है, but there is a line and length to it and that needs to be maintained. तो वहां पर जयशंकर जी ने उनको थोड़े सा जोर से झटका मारा था in front of the press. Now ये ऑस्ट्रेलिया टुडे में आ रहा था and as a matter of fact Australia Today basically ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के दो तीन घंटे के बाद ऑस्ट्रेलिया टुडे को Canada ने ब्लॉक कर दिया। तो यहाँ पर जो हमारा स्टेटमेंट आया कि we understand that social media pages have been blocked, this happens hours after EM Jaishankar and Australia Australian foreign minister's presser, we were surprised and highlight the hypocrisy of Canada's freedom of speech. यहाँ पर देखिए मैं आपको थोड़ा सा हिपोक्रेसी और दिखाता हूँ। आपको पता ही है खालिस्तानी टेररिस्ट ने काफी हद तक यहाँ पर अटैक्स वटैक्स करे हैं। एंड अगर आप देखेंगे कि साहब अभी ये पील रीजनल पुलिस जो है उन्होंने चार लोगों को अरेस्ट करा है, जिनके अंदर राजेंद्र बनर्जी, अरमान गहलोत, अर्पित और एक और एक और जने हैं जिनको अरेस्ट करा है for the incitement of violence allegedly in the Brampton area. यहाँ पर एक भी कभी तक खोतिस्तानी कनेडियन टेररिस्ट को अरेस्ट नहीं करा है, लेकिन अभी वो हिंदुओं पे अरेस्ट करना शुरू हो गए। तो this actually और tells you the freedom of speech की जो हिपोक्रेसी है, Canada किस तरह आगे चलता है, और जो डिक्टेटर ट्रूडो है वो अपनी कंट्री में और दूसरों को सिखाने के लिए फ्रीडम ऑफ स्पीच और डेमोक्रेसी करता है, लेकिन एक छोटा सा इंटरव्यू अपने कंट्री में एयर होने नहीं देता। तो आपको समझ में आना चाहिए कि वो कितना हद तक गिर गिर चुका है और कितने हद तक उसकी हालत खराब हो रखी है अपनी कंट्री के अंदर। तो चलिए let him continue, that's not a problem. और पील पुलिस ने बाय द वे इस इस चार अरेस्ट के बारे में ट्वीट करा है, लेकिन आपको फनी चीज दिखेगी उसमें ट्वीट में कमेंट्स ब्लॉक्ड है। तो ये भी अगेन दोबारा दिखता है कि भाई किस तरह का एक फ्रीडम ऑफ स्पीच चल रही है। इंडियन डिप्लोमेट्स के बारे में न्यूज आई थी कि भाई वो अंडर सर्वेलेंस डाले गए, which is absolutely not acceptable. इसका स्टेटमेंट पहले भी आया था और उसको दोबारा रिट्रेस किया गया। यहाँ पर मोदी साहब का एक बड़ा स्ट्रॉन्ग ट्वीट आया था कि भैया ये जो डिलिबरेट अटैक किया गया था हिंदू टेम्पल्स के ऊपर, this is not acceptable. Deliberate attack बड़ा ही स्ट्रॉन्ग वर्ड है, क्योंकि जब भी आप डिलिबरेट अटैक बोलते हो, आप बोलते हो ये प्री प्लान्ड अटैक है and approved at the highest level. इसकी भी मीडिया में रिपोर्ट्स आ चुकी हैं जहां पर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी ने बोला है कि साहब ये तो जसतिंदर के ऑफिस से अपने आप ही अप्रूव हुआ था कि भैया ये टेम्पल्स के अंदर कुछ बखेड़ा क्रिएट करने की कोशिश की जाए, जब वहां पर प्रूफ ऑफ लाइफ सर्टिफिकेट्स और ऐसे कैंप वहां पर चल रहे हों। और यहाँ पर हमारी एमईए की तरफ से बोला गया कि we condemn the attack on the temple in Brampton and as a matter of fact Canadian government का रूल ऑफ लॉ अपहोल्डिंग के ऊपर काफी डाउट्स आ रहे हैं, ऐसी भी बात करी गई। एंड यहाँ पर एक और जो स्टेटमेंट ये जो दिया गया कि कि भैया हमारे पास बहुत बड़ा डायस्पोरा है कनाडा के अंदर एंड उनको डॉक्यूमेंटेशन चाहिए होती है पेंशन के लिए, और ये काउंसलर कैंप्स हम लगाते रहते हैं, जिसके लिए हमने कैनेडियन अथॉरिटी से सिक्योरिटी मांगी थी। हमने बोला था कि साहब आप हमको सिक्योरिटी दे दो, ये इस मंदिर में हो रहा है, ये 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 हमारा प्रोग्राम है, अब ये ये चीजें कर रहे हैं, तो हमने मांगी थी, लेकिन वो सिक्योरिटी कैनेडियन अथॉरिटीज ने नहीं दी। और यहाँ पर भी इन्होंने बोला हमारे एमईए ने कि देखिए ये जो कैंप है ये दूसरे पार्ट्स ऑफ कनाडा में भी हुआ है, वैंकूवर में और भी दूसरी जगहों पे हुआ है, जहां पर there been no issues, but ये ब्रैम्पटन के अंदर इन लोगों ने सिक्योरिटी नहीं दी। तो they they that tells you that there is some sort of a issue that they are trying to create, the Canadians are purposefully trying to create, and ये चीज को बड़ी क्लियरली कॉल आउट कल किया गया था। एंड देखिए ये भी बोला गया कि भाई ऐसा है सिक्योरिटी एजेंट्स की इनेबिलिटी हमको दिखती है कि भाई हम मिनिमम सिक्योरिटी भी प्रोवाइड नहीं कर सकते इंडियन काउंसलेट को, आपको हमको समझ में आना चाहिए। तो basically what we done is we are now going to start cancelling these consular services. तो ठीक है आपके पास वहां पर लोग बैठे हैं, आप ही उनको देख लीजिए, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर कल को कुछ होता है तो we will put our hands up and say कि भैया कैनेडियन गवर्नमेंट से बात कर लीजिए, आप, आपको हम तो देना चाहते हैं पेंशन, हमने तो कैंप शैम्प बनाए, लेकिन वो अगर आप आपके जो कैनेडियन को सिटीजन्स हैं, खालिस्तानी जो टेररिस्ट हैं, वो अगर करना नहीं चाहते तो व्हाट कैन वी डू. तो बड़ा क्लियरली जो शेड्यूल काउंसलर कैंप्स को भी कैंसिल किया गया है in a big bloody message to the diaspora as well कि साहब it is time that you start pushing the government to actually create some sort of a conducive environment for भारतीय जितनी भी एजेंसीज हैं उसके अंदर वहां पर काम करने के लिए। इंडिया चाइना पे एक सवाल पूछा गया कि भैया ठीक है डिसएंगेजमेंट हो रही है, सब कुछ आगे चल रहा है, पेट्रोलिंग शुरू हो चुकी है, आगे धीरे धीरे करके जा रहे हैं, देमचौक में तो हो गई है, देपसांग में भी शुरू हो चुकी है, एंड यहाँ पर आ, कुछ कोई बात नहीं हुई। वो जो एक आर्टिकल आया था ट्रिब्यून के अंदर जहाँ पर एक आ, मेरे ख्याल से एक प्लांट किया गया था, जैसे हमने उस दिन गीता जी से बात करी गई इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की तरह कि नहीं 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 चाइना थोड़ा मना कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, थोड़ा एक प्रेशर टैक्टिक बनाने की कोशिश की गई। और बेसिकली उससे आपने देखा होगा चंडीगढ़ क्लब के जितने भी जितने भी प्यारे प्यारे मेंबर्स हैं उनके बड़ी जबरदस्त आग लगी थी एंड उनके सबके मुंह पे एक कालक भी फेंकी गई थी जब बोला कि नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, हमने तो कुछ बोला ही नहीं। तो this was basically an information warfare tactic जहां पर भारत ने चाइना को एक मैसेज भेजा, देखो यार ऐसा है, we are you know some sort of a pressure is being put on China कि देखिए we can create plays with you, we can create problems with you also, आप लोग जरा जो भी एग्रीमेंट है उसको चुपचाप मानिए और जिस तरह पे हमने एग्रीमेंट करा है उसको पूरी तरह से फॉलो करिए। These are not done because there is a problem, these are done sometimes to prevent a problem. तो ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग टैक्टिक होती है। <clears throat> फाइनली Donald Trump के ऊपर जो भी आया उन्होंने बोला कि भाई बड़ी स्पेशल रिलेशनशिप है, मोदी साहब का ऑलरेडी Donald Trump से इंटरेक्शन हो चुका है और India celebrates the expression of American elections और किस तरह से जिस तरह से रिजल्ट आया सब कुछ पीसफुली हो गया। We want to strengthen the partnership with the US. And ये चीज तो आपको पता ही है कि भाई मोदी साहब और Donald Trump की first one of the few leaders Donald Trump की जिनसे बात हुई है basically PM Modi, Netanyahu and MBS. तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि साहब मोदी साहब का और भारत का जो एक नजरिया है, एक पोजीशन है दुनिया के अंदर, उसकी ऑब्वियसली स्ट्रेंथनिंग और उसका जो एक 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 पोजीशन है उसको रिकग्निशन आपको मिल रही है with regards to Donald Trump. Not that we need it, but he understands कि यार ये वो पुराना वाला भारत नहीं है, इसको थोड़ा ध्यान से खेलना पड़ेगा, we will have to play it differently. Does this actually translate to actions on the ground? ये तो टाइम ही बताएगा, क्योंकि जीई के इंजन के हमारे चक्कर चल रहे हैं, ये खोतेस्तानियों के चक्कर चल रहे हैं, ये फालतू के बेवकूफी वाले केस वेस भी लगा रखे हैं। So there is a whole lot which is stuck right now and देखते हैं Donald Trump इसको कैसे आगे लेके जाता है। इलीगल माइग्रेशंस पे ऑब्वियसली भी थोड़ी टेंशन होगी क्योंकि Donald Trump निकालने की कोशिश करेगा। यहाँ पर मैं आपको बताऊं, कैनेडियंस थोड़े वरी हो रखे हैं, वो लोग बोल रहे हैं कि भैया अपना बॉर्डर बंद करो क्योंकि दो ढाई लाख बंदे जो जो Donald Trump निकालेगा वो यहाँ पर आ सकते हैं, दो ढाई मिलियन बाय द वे भाग बुक के आ सकते हैं। और ये चीज मैं होते हुए देख, देखता हूं कि भाई अमेरिका से जैसी प्रेशर आएगा ये लोग उठा के Canada में भागेंगे। Thank you so much for watching guys. अभी थोड़ी देर में आपके पास एक और अपडेट आएगा जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा भाई पुतिन का क्या नजरिया है Donald Trump पे, and there is some conversation that is happened yesterday, not phone to phone conversation but एक स्टेटमेंट इधर से आया, एक स्टेटमेंट इधर से आया टाइप्स। एंड पुतिन ने इस बारी फिर से मोदी साहब का नाम आगे रखा है अपने कॉन्वर्सेशंस के अंदर। What is happening here we will try and analyse. तब तक के लिए आज दोपहर में at 3:15 you will see a show where we will talk with General Narayan. एक ऐसा छो, एक छोटा तो नहीं, काफी डिसेंट साइज शो है जहां पर एक टीजर की बात की जाएगी कि कल हम लोग दोपहर में गहरे राज्य के ऊपर बेसिकली क्या-क्या टॉपिक्स हैं उसका एक आउटलायर हमने आपको आपने सामने रखा है। कल डिटेल में हम डिस्कशन जनरल नारायण के साथ करेंगे। आज रात को हम मिलेंगे अपने दोस्त गेब्रियल से जो इसराइल से आएंगे, जो हमको बताएंगे भाई Donald Trump के आने के बाद इसराइल का क्या नजरिया रहेगा। आप लोग इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं यूजिंग द क्यूआर कोड या फिर PayPal या फिर सुपर स्टिकर सुपर चैट से। जय हिंद, जय भारत।